हेलो दोस्तो वेलकम टो वर यूट्यूब चैनल इसका नाम है सक्सिस की बात जहाँ पर आपको मिलती है गवर्णमेंट जोब की अपडेट, बिजनेस आइडियास, मोटिवेशनल वीडियोस और ओन्लाइन अनिंग की टिप्स तो इन सबी खजानों का एक ही चैनल हमारा चैनल सक्सिस की बात अभी सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने बेल आइकन जरूर प्रेस करें बिल्कुल फ्री है दोस्तो आज हम आपके लिए एक बहुत ही ज़ाजा यूनिक बिजनेस आइडिया लेकर क्या है दोस्तो इस बिजनेस को हर कोई इनसान तो नहीं कर सकता पर अगर आप हो एगरी कल्चर स्टुडेंट या आप एगरी कल्चर शेत्र से हो या आप औरेडी एक फार्मर हो या आप फार्मिंग शेत्र से बिलेओ करते हो तो दोस्तो यह बिजनेस आपके लिए काफी इंपोर व्रक्षभ के जानते हैं और देशी बासा में इसे सहजन बीघा जाता है दोस्तों इसके Exact अफियोग होता है यह उन्न में में प्रॉड़ियो आपको बताने वाले में आत्य कि ईतने समय में द्यार होता है इसे उगाने सई तरीका क्या है और वह कुंसी कंपनीे जो आपको इसकी खेती करने के लिए बीश प्रोवाइट करेगी और जब आपका व्रक्ष तियार हो जाएगा तो आपसे बाइबेक करेगी तो दोस्तो चलिए बीना टाइम को गावा इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं हमारा आज का यह बिजनेस आईडिया तो दोस्तो इस कंपनी का नाम है सन्राइस एगरी लेंड जिसकी पूरी इंफो नंबर कॉंटेक नंबर एड्रेस हमने दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जिसे आप बाद में चेक कर सकते हैं दोस्तो यह बहुत ही ज़्यादा ट्रेस्टेट कंपनी और पिछले कई सालों से यह अपने शेत्रे में काम कर रही है यह बहुत सारी ओशिदी गुणों से भरपूर दवाईया बनाती है दोस्तो सरजन से भी बहुत सारी दवाईया निर्मान होता है इसलिए इस कंपनी को पत्ते, फूल और फलो की ज़रुरत होती है तो आप इसकी अगर खेती करते हैं तो आप इस कंपनी से कॉंटेक कर सकते हैं बाई बेक कर सकते हैं हमने पूरी इंफोरी इंफोरिशन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है दोस्तो ड्रम स्ट्रिक या सरजन इसके बहुत ज़् फाइदे होते हो शिदी दोस्तो इसका उप्योग कई एंटिबाइटिक दावाईया बनाने में किया जाता है दोस्तो इसके जितने फाइदे होते हैं आपकी स्क्रिन के सामने आप बिना स्कीप किये इसके सभी फाइदों को ध्यान से देखे दोस्तो झाल झाल दोस्तों सर्जन गय वरक्ष मात्र तीन महीने में फल फूल जाता है और उसमें ज़्यादा पानी की रिक्वारिमेंट भी नहीं होती है दोस्तों इसके फल पत्य और फूल सभी का बहुत ज़्यादा औश्युदिय महत्व हैं आप इसकी खेती करके काफी अच्छे पैसे कमा सकते हो Sunrise Agriland जिसे गंपनियों के साथ बाइबेक करके यह आपको 200 रुपे प्रति किंटल के हिसाब से या प्रति किलो के हिसाब से आपको इसके बीच देगी खेती करने के लिए आप इनहीं बाइबेक कर सकते हो इसके फूल, पत्या और फल तो दोस्तो सहर्जन का एवरक्ष किस प्रकार उगा जाता है इसकी पूरी इन्फो आपके स्क्रिन के सामने आप इससे ध्यान से पढ़िए दोस्तो आज की अगर हमारी आपको वीडियो पसन जाए तो उस लाइक के बड़े को इग्नॉर मत कीजेगा जल्दी से लाइक करके हमें सपोर्ट दिखाईए दोस्तो लाइक करने के बाद दोस्तो आप एक अच्छे सी कमेंट कर दीजे जो आपके दिल में हो दिमाग में हो अच्छे सी कमेंट हमारे कमेंट बॉक्स में कर दीजे दोस्तो कमेंट करने के बाद हमारे यूट्यूब चैनल को सस्क्राइब कर दीजेगा वी नीड यूर सपोर्ट आपके एक सस्क्राइब से हमारे चेनल की ग्रोथ होगी सस्क्राइब करने का पास में बेल आइकन जरूर प्रेस करें थैंक्यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो